आखिरकार टीडीपी jdu ने वही किया जिसका डर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सता रहा था। आपको बता दें, एक तरफ चुनाव की तारीखों का ऐलान हुआ है, दूसरी तरफ नीतीश-नायडू ने दबाव बनाना शुरू कर दिया है। हालत तो इतनी खराब हो चुकी है कि jpnadda को नीतीश-नायडू को मनाने के लिए मीटिंग बुलानी पड़ गई है, लेकिन फिर भी बात बनती हुई नजर नहीं आ रही है। तो ऐसा क्या कह दिया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कि बवाल मच गया है, टीडीपी और jdu के नेता नाराज हो गए हैं। सबसे पहले आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये छोटा सा बयान सुनिए, फिर इसके बाद मीटिंग में कैसे बवाल हुआ, टीडीपी ने क्या कहा, jdu ने क्या कहा, उस पर आते हैं।
कि जिस सिविल कोड को हम लेकर के जी रहे हैं वो सिविल कोड सचमुच में तो एक प्रकार का कम्युनल सिविल कोड है, भेदभाव करने वाला सिविल कोड है।
तो सुना आपने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले की प्राचीर से खड़े होकर कह दिया है कि जो सिविल कोड हमारे पास है वो कम्युनल सिविल कोड है, भेदभाव करता है, इसलिए इसमें बदलाव की जरूरत है। बोलते बोलते शायद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये भूल गए कि अब अल्पमत की सरकार है, ना कि बहुमत की सरकार है। अब जब से पीएम मोदी ने यह बयान दिया है उसके बाद से तो बवाल मच गया है, NDA में फूट दिखाई दे रही है और तो और jdu और टीडीपी के नेताओं के बयान भी निकलकर सामने आए हैं। खबर देखिए, इसमें लिखा भी हुआ है कि ucc पर NDA में फूट, पीएम मोदी के बयान पर क्या बोली jdu और टीडीपी। तो jdu प्रवक्ता केसी त्यागी का कहना है कि ये जो ucc है अगर लाना भी है तो इसके लिए पहले हितधारकों से चर्चा करनी होगी और चर्चा के बाद जब बात बनेगी तब आगे देखा जाएगा। और तो और टीडीपी के नेता की तरफ से बयान निकलकर सामने आया है कि हम तो NDA के प्रस्ताव का इंतजार कर रहे हैं कि ucc को लेकर किस तरह का प्रस्ताव तैयार किया गया है, जब प्रस्ताव सामने आएगा तब देखा जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि टीडीपी और jdu ने जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बयान है उसका खुला विरोध कर दिया है। कहना है कि पहले चर्चा कीजिए, पहले प्रस्ताव लाइए, फिर उसके बाद में देखा जाएगा। लेकिन पीएम मोदी को ऐसा लगता है कि ये समझ में नहीं आ रहा है। पहले तो बयान दिया गया है टीडीपी और jdu की तरफ से, इस पर जब भारतीय जनता पार्टी की कोई प्रतिक्रिया निकलकर सामने नहीं आई तो उसके बाद से बवाल मचता हुआ नजर आ रहा है और तो और कई नेता नाराज दिखाई दे रहे हैं। ऐसे हालातों में jpnadda ने अचानक मीटिंग बुलाई है। अचानक मीटिंग बुलाई गई है, समन्वय मीटिंग बुलाई गई है, टीडीपी और jdu को मनाने के लिए मीटिंग बुलाई गई है। एक तरफ विधानसभा चुनावों की तारीखों का ऐलान हुआ है, दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि बगावत अपने चरम पर दिखाई दे रही है।
और ऐसे हालातों में भारतीय जनता पार्टी NDA में टूट या फिर कि NDA के नेताओं का नाराज होना अफोर्ड नहीं कर सकती है, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि जब से चुनाव की तारीखों का ऐलान हुआ है उसके बाद से जितने भी सर्वे निकलकर सामने आए हैं उसमें बीजेपी का सूपड़ा साफ होता हुआ नजर आ रहा है। news 24 देखिए, इसमें लिखा भी हुआ है कि हरियाणा इलेक्शन डेट्स, हरियाणा विधानसभा चुनाव में कौन मारेगा बाजी। news 24 का सर्वे है, लाइव सर्वे है। इस सर्वे में आप देख सकते हैं कि कांग्रेस ने एक तरफा बाजी मार ली है। 80% लोगों ने कांग्रेस को लेकर वोट किया है, वहीं भारतीय जनता पार्टी को 14%, महज 14% लोगों ने वोट किया है। और हरियाणा में वैसे भी बीजेपी की हालत कितनी खराब है ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। बच्चे बच्चे का कहना है कि इस बार हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी जीत जाए ऐसा हो ही नहीं सकता। वहीं जम्मू कश्मीर की अगर बात की जाए, देखिए news 24 में यह भी सवाल किया गया है कि जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव में कौन मारेगा बाजी। इसमें 74% पर कांग्रेस है, वहीं 14% पर भारतीय जनता पार्टी है। और अब तो खबरें भी निकलकर सामने आ रही हैं कि jdu tdp NDA को झटका दे सकती है। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी टेंशन में दिखाई दे रहे हैं। मीटिंग पर मीटिंग की जा रही है और इसी बीच अचानक jpnadda ने भी मीटिंग बुलाई है, जिसमें टीडीपी और jdu के साथ समन्वय बिठाया जा रहा है। तो जो हो रहा है इसका अंदेशा भारतीय जनता पार्टी को पहले ही हो गया था, इसीलिए महाराष्ट्र की चुनाव की तारीखों का ऐलान नहीं किया गया, क्योंकि NDA में मैं आपको बता दूं कि सबसे ज्यादा तकरार अगर कहीं पर दिखाई दे रही है तो वो है महाराष्ट्र। और महाराष्ट्र भारतीय जनता पार्टी के लिए नाक का सवाल है। महाराष्ट्र में अगर बात की जाए तो एकनाथ शिंदे अपने दावे पेश कर रहे हैं, अजीत पवार अपने दावे पेश कर रहे हैं और दावा तो यहां तक पेश किया जा रहा है कि अजीत पवार विधानसभा चुनाव के पहले बगावत भी कर सकते हैं। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी टेंशन में दिखाई दे रही है, क्योंकि महाराष्ट्र में भी बीजेपी का हाल बहुत बुरा है। लेटेस्ट सर्वे में आप देख सकते हैं कि 2014 में 122 सीटें, 2019 में 105 सीटें जीतने वाली भी NDA 2024 के विधानसभा चुनाव में महाराष्ट्र में महज 55 से 65 सीटें जीतती हुई नजर आ रही है। इसीलिए नीतीश-नायडू भी अब दबाव बना रहे हैं। उनको भी समझ में आ गया है कि भारतीय जनता पार्टी का जो खेल है अब खत्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। राजनीतिक विश्लेषकों ने तो पहले ही दावा कर दिया था कि जो नीतीश-नायडू हैं ये हार्ड बार्गेनर हैं, ये इंतजार कर रहे हैं विधानसभा चुनावों का। इनको कोई मंत्रालय मिला नहीं है, कोई बड़ा पद मिला नहीं है, स्पेशल स्टेटस मिला नहीं है। ऐसे में ये लोग ऐसे ही नहीं चुप हो गए हैं। ये लोग चुप इसलिए हो गए हैं क्योंकि ये लोग विधानसभा चुनावों का इंतजार कर रहे हैं। और एक बार अगर इन चुनावों में भारतीय जनता पार्टी हार गई तो NDA में बड़ी बगावत हो सकती है, क्योंकि बिहार में तो बगावत दिखाई दे रही है। बिहार में जो बीजेपी के सांसद हैं, बीजेपी के नेता हैं, आपस में भिड़े जा रहे हैं। नीतीश कुमार के खिलाफ बीजेपी के सांसद बयान देते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में बिहार में NDA में दरार दिखाई दे रही है। फिलहाल नीतीश कुमार भी चुप हैं और नीतीश कुमार को लेकर भी ये कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार जब भी चुप होते हैं पहले संकेत देते हैं फिर पलट जाया करते हैं, क्योंकि नीतीश कुमार की पार्टी में भी टूट दिखाई दे रही है। जब से वक्फ बोर्ड संशोधन बिल निकलकर सामने आया है तब से सांसद, नेता, मंत्री आपस में भिड़े जा रहे हैं। नीतीश कुमार अपनी पार्टी में टूट को लेकर टेंशन में दिखाई दे रहे हैं और नीतीश कुमार चुपचाप अपने कदम बढ़ाते हुए भी नजर आ रहे हैं, क्योंकि नीतीश कुमार भी बड़े खिलाड़ी हैं। नीतीश कुमार भी ये अच्छे से जानते हैं कि अगर महाराष्ट्र के चुनावों में, झारखंड में और हरियाणा में और इसी के साथ जम्मू कश्मीर में अगर भारतीय जनता पार्टी हार गई तो बिहार में इसका क्या होने वाला है। इसीलिए नीतीश कुमार ने पहले ही दावा पेश किया था कि बिहार के जो विधानसभा चुनाव है इन्हें समय से पहले करवा लिया जाए। तब तो भारतीय जनता पार्टी मानी नहीं और अब नीतीश कुमार मानने की स्थिति में तैयार नहीं दिखाई दे रहे हैं। नीतीश कुमार लगातार संकेत देते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि नीतीश कुमार पर भी लगातार दबाव बनाया जा रहा है। आप अच्छे से जानते हैं कि किस तरीके से नीतीश कुमार के करीबी आईएएस अधिकारी पर ईडी की छापेमारी करवाई गई। सुशासन बाबू अपनी क्लीन इमेज को लेकर हमेशा टेंशन में रहते हैं। ऐसे में ये छापेमारी करवाना, वो भी ईडी की छापेमारी करवाना नीतीश कुमार को भारी पड़ता हुआ नजर आ रहा है। और नीतीश कुमार ये अच्छे से समझते हैं कि भारतीय जनता पार्टी क्या खेल कर रही है, क्योंकि बीजेपी जिसके साथ भी गठबंधन करती है उस पार्टी को किस तरीके से खत्म कर दिया करती है, ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। तो नीतीश कुमार खेल कर रहे हैं। टीडीपी भी नाराज दिखाई दे रही है, चंद्रबाबू नायडू भी दबाव बना रहे हैं। अब ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि अगर ये रुझान है तो विधानसभा चुनाव के नतीजों में क्या होने वाला है, क्योंकि नतीजों की अगर बात की जाए तो बीजेपी की हालत बस से बदतर दिखाई दे रही है। तो फिलहाल इन रुझानों पर, इन बयानों पर, NDA में तकरार पर, बड़ी टूट पर आपको क्या लगता है, क्या विधानसभा चुनाव के बाद NDA में बड़ी बगावत होगी? इस सवाल के जवाब में आपकी जो भी राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।